इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं श्री राजकुमार जैन जी की पुण्य स्मृति में श्रीमती अंगूरी जैन, पुत्र पुत्रवधु सीए पीयूष जैन, सीए दीपाली जैन, पौत्री गौरान्वी जैन बड़ोदरा, पुत्र पुत्रवधु सीए प्रियंक जैन, श्रीमती दीप्ति जैन, पौत्री पौत्र ईवा जैन, निवान जैन मास्को, पुत्री दामाद सीएस प्रियंका जैन, श्री पंकज जैन, दोहित्री दोहित्र निष्ठा जैन, मानविक जैन भोपाल, सासुमा श्रीमती प्रेमलता जैन बालाघाट।
अगला श्लोक है प्रश्नोत्तर रत्न मालिका का। कुत्र विधेयो यत्नो विद्याभ्यासे सदौषधे दाने अवधीर्णा को कार्या खल पर्योषित परधनेषु। पहला प्रश्न है, कुत्र विधेयो यत्नो, हमें कहाँ पर प्रयत्न करना चाहिए? प्रयत्न का मतलब पुरुषार्थ, मेहनत, परिश्रम। कहाँ पर परिश्रम करना चाहिए, किसमें मेहनत करना चाहिए? कुत्र विधेया यत्नम विद्याभ्यासे, विद्या के अभ्यास में। कितना बढ़िया उत्तर दिया, विद्या के अभ्यास में प्रयत्न करना चाहिए। सद औषधे दाने, अच्छी अच्छी औषधियों के प्रदान करने में पुरुषार्थ करना चाहिए। मतलब ज्ञान के प्रति आपकी लगन होनी चाहिए और औषधि दान, वैयावृत्ति सेवा में आपकी लगन होनी चाहिए। देखो, विद्या का अभ्यास सामान्य बात नहीं है। जीवन के चार भागों में, चार आश्रमों में पहला आश्रम ब्रह्मचर्य आश्रम है। मतलब यह अवस्था जो है खूब पढ़ने की और खूब परिश्रम करने की है। बढ़िया पढ़ाई करो और अच्छा भोजन वोजन करके खूब खेल खिलाड़ी और मेहनत करो, निश्चिंतता का समय रखो। ये ब्रह्मचर्य आश्रम है।
इसके बाद गृहस्थाश्रम, वानप्रस्थाश्रम, संन्यासाश्रम, ये बात आगे आती है। लेकिन पहली नींव क्या है? नींव क्या है? ब्रह्मचर्य आश्रम। इस अवस्था में विद्या का अध्ययन किया जाता है। क्या किया जाता है? विद्या का अध्ययन किया जाता है। ये पढ़ने की उम्र होती है। पढ़ाई करो, पढ़ाई करो, समझो, प्रसन्न रहो, स्वस्थ रहो, पढ़ाई करो और सेवा भी करो। गुरुकुलों में जाते थे विद्यार्थी, पढ़ते थे, गुरु की सेवा करते थे, परिश्रम करते थे, सभी प्रकार की कलाएं सीखते थे, योग्यता संपन्न होते थे। तो कुत्र विधेयो यत्नो विद्याभ्यासे, विद्या के अभ्यास में यत्न प्रयत्न करना चाहिए। पान भी सड़ने लगता है, बाटी भी जलने लगती है और तेज चाल वाला घोड़ा भी अड़ने लगता है। कब? जब उसका अभ्यास छूट जाए। इसलिए कोई काम हो या ना हो, घोड़े को मैदान में घुमाते रहना चाहिए। घोड़ा और घुड़सवार मैदान में घूमते रहना चाहिए। एक योद्धा भी अगर अभ्यास करना छोड़ दे तो युद्ध की कला से वो दूर हो जाएगा। अभ्यास हर जगह जरूरी है। अनभ्यासे विषम विद्या कहा है। अगर अभ्यास नहीं है तो विद्या विष के समान है। अनभ्यासे विषम विद्या मजीर्णे भोजनम विषम। अगर तुम्हारे अंदर अजीर्णता आ गई है, जठराग्नि मंद हो गई है, तो तुम्हारे लिए भोजन भी विष के बराबर है। और दारिद्र्य से दरिद्र से विषम गोष्ठी, विपन्न दरिद्र व्यक्ति को गोष्ठी सभी के बीच में बैठना विष के समान है। <laughs> क्यों? अब उसके पास कुछ है ही नहीं, हीनता महसूस कर रहा है, अब सबके बीच में कैसे बैठे? दरिद्रस्य विषम गोष्ठी और वृद्धस्य तरुणी विषम। बूढ़े आदमी को जवान जवान कोई काम के नहीं स्त्रियां, बूढ़ा आदमी कोई काम का नहीं।
तो नीति लिखी गई है, अनभ्यासे विषम विद्या। अभ्यास अगर नहीं है तो विद्या विष के समान मानी गई। इसलिए पान सड़ ना पाए, बाटी जल ना पाए और घोड़ा अड़ ना पाए, इसके लिए क्या करो, पलटते रहो, फेरते रहो, पलटते रहो, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर करते रहो, ठीक ठाक स्थिति बनी रहेगी। ऐसे विद्या के अभ्यास को हमेशा करना चाहिए। विद्या की प्राप्ति के लिए उम्र का कोई बंधन नहीं है। बचपन में भी, पचपन में भी, आठ में भी, साठ में भी आप कभी भी सीख सकते हो। और ज्ञान को पाने में हमें कभी शर्मिंदगी महसूस नहीं होना चाहिए। ठीक है, हमको इसके बारे में जानकारी नहीं है तो जानकारी तो हम किसी से भी प्राप्त करेंगे। विद्याभ्यासे, विद्या के अभ्यास में प्रयत्न करो। बचपन में किए गए पाठ, रटे गए पाठ बुढ़ापे तक साथ देते हैं। और इस भव में क्या, इस भव के ज्ञान का संस्कार परभव में भी साथ जाता है, क्षयोपशम जाता है साथ में। तो ऐसे विद्या का अभ्यास, विद्या यानी ज्ञान का अभ्यास, तत्व की बातें, धर्म की बातें सीखते रहना चाहिए। ज्ञान का अभ्यास करो और सदौषधे दाने, अच्छी अच्छी औषधियों की खोज करो, अच्छी अच्छी औषधियों की जानकारी रखो और कौन सी औषधि किस समय किस काम में आती है, इस बात को ध्यान में रख करके जिसको आवश्यकता है उसको दो, ताकि वह स्वस्थ हो जाए। सद औषधे दाने यत्नम कुरु, प्रयत्नम कुरु। अच्छी अच्छी औषधियों के दान में आप अपना पुरुषार्थ प्रयत्न करो। जागरूकता बढ़ रही है, लोग औषधियों के पौधे लगाने लगे हैं। अरे नीम का वृक्ष लग जाए, आंवले का वृक्ष लग जाए, मुनगा का पेड़ लग जाए, कितनी चीज़ें मिलती हैं इनसे।
प्रकृति में औषधि का खजाना भरा हुआ है। क्या प्रकृति में औषधि का खजाना भरा हुआ है? बस उसके जानकार होने की ज़रूरत है। आपको जानकारी है तो पत्ती पत्ती भी औषधि हो सकती है, और जानकारी नहीं है तो औषधि भी तुम्हारे लिए कोई काम की नहीं है। इसलिए इन सबके ज्ञाता भी होना चाहिए। अब देखो, मेडिकल की इस दुनिया में आयुर्वेद का ज्ञान लुप्त होता जा रहा, जबकि मेडिकल बात की बात है, आयुर्वेद तो बहुत पुराना है। और आयुर्वेद का इलाज धीमा जरूर होता है, लेकिन स्थायी होता है और उसके कोई साइड इफेक्ट नहीं होते हैं। एलोपैथी में आपको लगता है फास्ट रिलीफ, लेकिन उसके साइड इफेक्ट भी बहुत होते हैं, महंगा भी पड़ता है। अब आयुर्वेद के लिए उसके ज्ञाता कम हो गए हैं, लेकिन आयुर्वेद का ज्ञान कम नहीं है, आयुर्वेद के ग्रंथ भी हैं। अनुभव के आधार पर आयुर्वेद का उपयोग भी बहुत बड़ा है, इसलिए आयुर्वेद को भी महत्व दिया जाना चाहिए। आचार्य श्री ने इसी बात को ध्यान में रख करके जबलपुर में पूर्णायु के नाम से आयुर्वेद कॉलेज औषधि अनुसंधान केंद्र भी खुलवाया है और उसमें अच्छे-अच्छे आयुर्वेद के ज्ञाता डॉक्टर काम कर रहे हैं। नाड़ी परीक्षण वाले वैद्य वहाँ पर आने जाने लगे हैं। आयुर्वेद का बहुत बड़ा महत्व है। पूरी दुनिया में भी आयुर्वेद के महत्व को जाना गया है, लेकिन एलोपैथी का फैलाव ज़्यादा है, विस्तार ज़्यादा है। मशीनों के आधार पर आदमी जल्दी आश्वस्त हो जाता है। तो सदौषधे दाने यत्नम कुरु। अवधीर्णा को कार्य और उपेक्षा किसके प्रति करना चाहिए, उपेक्षा किसमें होनी चाहिए? तो कहा है खल परयोषित परधनेशु, दुष्टों से उपेक्षा करनी चाहिए। खल यानी दुष्ट। अब दुष्टों से मित्रता करोगे तो परेशानी में पड़ोगे। चोरों की दोस्ती कहीं ना कहीं आपको ले डूबेगी और सज्जनों की संगति कहीं ना कहीं आपका बचाव करेगी। तो अवधीर्णा को कार्य, किससे बचें, किसकी उपेक्षा करें? खल, दुष्ट दुर्जन व्यक्ति की उपेक्षा करें, अर्थात उससे दूर रहें। नीतिकार कहते हैं, बैलगाड़ी जा रही हो तो पांच हाथ दूर हो जाओ कि भैया गाड़ी आ रही। सकटम पंच हस्ते ने, सकट यानी गाड़ी, ऐसी बैलगाड़ी जा रही हो तो पांच हाथ दूर हो जाओ। दस हस्ते न बाजी नाम, क्या? हाँ, अगर घोड़ा निकल रहा है तो दस हाथ दूर हो जाओ, बैलगाड़ी से पांच हाथ दूर, घोड़ा से दस हाथ दूर हो जाओ। हस्ती हस्त सहस्रेण, और हाथी निकल रहा हो तो एक हजार हाथ दूर हो जाओ। भैया हाथी है, सूंड पूंछ दोनों मजबूत हैं उसके पास, एक हजार हाथ दूर हो जाओ। हस्ती हस्त सहस्रेण और देश त्यागेन दुर्जनः, अगर कोई दुष्ट दुर्जन व्यक्ति आकर के रहने लगा तो तुम गांव छोड़ के ही चले जाओ, देश छोड़ के ही निकल जाओ। क्यों? दुष्ट संग नहीं दे विधाता, याते भला नरक का वासा। क्या कहा? दुष्ट संग नहीं दे विधाता, दुष्टों का संग ना दे, चाहे भले नरक में भेजा दे। बताओ, जासे भलो नरक को वासा। दुष्ट आदमी बहुत खराब होता है, वो जब तक पूरा बिगाड़ ना करा दे उसका भोजन पचता ही नहीं है, हैं? भोजन पचता ही नहीं, और दूसरों को उलझा करके बहुत खुश होता है। प्लानिंग सक्सेस, क्या कहता है? प्लान सक्सेस हो गया, देखो कैसा परेशान हो रहा है। इसलिए कहा दुष्ट दुरात्मा जहां रहने लगे उस जगह को छोड़ करके ही चले जाए में भला है, वहां रहने में भलाई नहीं है। तो अवधीर्णा को कार्य खल, दुष्ट दुर्जन दुरात्मा, इनसे दूरी बनाओ। अगर आकर के ये रहने लगे तुम्हारे पास में तो उनसे बातचीत करना, उलझना तो ठीक नहीं। अपना डेरा डंगा उठाओ कंधे पर बैग टांगो और निकल जाओ, इसी में भलाई है। कौन उलझे, कौन माथा फोड़ी करे, ठीक है ना? अच्छी बात है कि नहीं है? अपना बचाव करना है तो इस तरह के स्वभाव वालों से दूर रहना पड़ेगा। परयोषित, हाँ, और परधन, इनसे भी दूर रहना पड़ेगा, क्योंकि इन सबसे जल्दी उलझना हो जाता है। दुष्ट आदमी तो ऐसा होता है कि तुम ना भी चाहो तो वो आ बैल मुझे मार, क्या आ बैल मुझे मार, तुम अपने आप को बैल समझ रहे हो, हैं? ऐसे बड़े बड़े सींग लगा लिए, उसे डराना चाहते हमको, आओ हम देखते हैं तुम्हारे लिए। अब बैल के सामने खड़े होकर के और बस कहीं पूंछ दबाने लगे उसकी, कहीं सींग पकड़ने लगे। पहले तो बैल शांत रहा, और जब ज़्यादा उन्होंने अपनी ताकत दिखाई तो बैल ने सिर घुमा करके जो सींग मारे, सो भैया चारों खाने चित्त, क्या हो गया? चारों खाने चित्त पड़े हैं। बस ठीक है। तो इन सबसे दूर रहना अपनी भलाई का कारण है। पुरुषार्थ अच्छे कार्यों में करो, बुरे प्रसंगों से, दुष्ट दुर्जन दुरात्माओं से, पर धन से, पर स्त्रियों से निरंतर दूरी बना करके रखो। इसमें ही अपनी भलाई है, क्योंकि परधन हमेशा अहित ही कराता है। दूसरे का धन किसी दूसरे को पचता नहीं है, जिसके भाग्य में जो है वही उसे पचता है, वही उसे जमता है। इसीलिए नीतिकारों ने ये सब बातें गृहस्थ को धार्मिक और संस्कारित बने रहने के लिए बताई हैं। बार बार बता रहे हैं, बार बार सुन करके आपको समझना पड़ेगा। समझे बगैर तुम्हारा काम होने वाला नहीं, काम होगा ही नहीं।
हाँ, नीतियों को समझना पड़ता है और नीति के रास्ते पर चलना पड़ता है। नीति हमारा बचाव करती है, नीति हमारी सुरक्षा करती है, नीति हमारे लिए निश्चिंत होकर के अच्छे मार्ग पर आगे बढ़ाती है। इस तरह की नीतियाँ और नीतियों के माध्यम से उपदेश प्रश्नोत्तर रत्नमालिका ग्रंथ में आचार्य महाराज ने दी है और निरंतर आचार्य महाराज उन्हीं नीतियों के माध्यम से सभी श्रावक बंधुओं को सचेत करते जा रहे हैं। राजर्षि अमोघ वर्ष महाराज जी के द्वारा लिखी गई इस कृति पर आप सभी को निरंतर नीति मार्ग का उपदेश मिल रहा है।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री राजकुमार जैन जी की पुण्य स्मृति में श्रीमती अंगूरी जैन, पुत्र पुत्रवधु सीए पीयूष जैन, सीए दीपाली जैन, पौत्री गौरान्वी जैन बड़ोदरा, पुत्र पुत्रवधु सीए प्रियंक जैन, श्रीमती दीप्ति जैन, पौत्री पौत्र ईवा जैन, निवान जैन मास्को, पुत्री दामाद सीएस प्रियंका जैन, श्री पंकज जैन, दोहित्री दोहित्र निष्ठा जैन, मानविक जैन भोपाल, सासुमा श्रीमती प्रेमलता जैन बालाघाट।